नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री आवास घेराव करने पहुँचे पारा शिक्षकों पर बल प्रयोग। मुख्यमंत्री Hemant Soren के आवास का घेराव करने निकले पारा शिक्षकों पर शनिवार को पुलिस ने लाठियाँ बरसाई है। बैरिकेडिंग तोड़ आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे पारा शिक्षकों और पुलिसकर्मियों के बीच नोकझोंक हुई। इसके बाद पुलिसकर्मियों ने पारा शिक्षकों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। मोराबादी मैदान का इलाका रण क्षेत्र में तब्दील हो गया और अफरा तफरी मच गई। इससे पहले पारा शिक्षकों पर आँसू गैस के गोले भी छोड़े गए। बता दें, राज्य भर के पारा शिक्षक शनिवार को वेतनमान, राज्यकर्मी का दर्जा समेत अपनी विभिन्न मांगों को लेकर मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने निकले थे। सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर राज्य के हजारों पारा शिक्षक सुबह से ही मोराबादी मैदान में जुटने लगे थे। दोपहर 12 बजे के लगभग पारा शिक्षक जुलूस की शक्ल में मुख्यमंत्री आवास की ओर बढ़ने लगे। रांची कॉलेज मोड़ के पास उन्हें रोका गया। आगे बढ़ने और रोकने को लेकर दोनों ओर से तकरार हुई और बात आँसू गैस के गोले से लेकर लाठी बरसाने तक पहुँच गई। बता दें, आँसू गैस और लाठी चार्ज में कई पारा शिक्षकों को चोट आई है। वहीं लाठी चार्ज के बाद Jharkhand सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधियों और शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम के बीच वार्ता हुई है। शिक्षा मंत्री के आवास पर आयोजित वार्ता में 25 जुलाई को प्रतिनिधिमंडल को फिर से बुलाया गया है। Jharkhand में बीते साल से चौंसठ मिलीमीटर ज़्यादा बारिश पर रोपनी कम। मानसून की बेरुखी ने खरीफ फसल को लेकर रांची जिले के किसानों की चिंता बढ़ा दी है। कृषि विभाग के आंकड़ों के अनुसार पिछले डेढ़ माह में जिले में सामान्य की तुलना में मात्र 30 मिलीमीटर ही बारिश हुई है। ऐसे में धान की खेती के लिए किसान बिचड़ा तैयार करने के लिए बीज भी नहीं गिरा पाए हैं। जिले के 18 प्रखंडों में ऐसी ही हालात है। रांची में मानसून सीजन में डेढ़ माह में मात्र 30 मिलीमीटर वर्षा हुई है। बता दें, जून में एक सौ सतासी मिलीमीटर की जगह 80 मिलीमीटर और जुलाई में 20 तारीख तक तीन सौ उनचालीस मिलीमीटर के बजाय 90 मिलीमीटर ही बारिश हुई है। पिछले डेढ़ माह में 526 मिलीमीटर की जगह 170 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। हजारीबाग में सॉल्व किए गए थे नीट यूजी के लीक प्रश्न पत्र। नीट पेपर लीक मामले की अब तक की जांच में यह जानकारी सामने आई है कि Jharkhand के हजारीबाग में ही सभी सॉल्वर को इकट्ठा कर लीक प्रश्न पत्र को हल कराया गया था। गिरोह ने 4 मई की रात को इन्हें प्रश्न पत्र उपलब्ध करा दिया था। लीक प्रश्न पत्र को हजारीबाग के किसी गुप्त स्थान पर हल कराने के बाद प्रश्न पत्र और उत्तर का पीडीएफ प्रारूप बनाकर रॉकी ने पटना में चिंटू और कुछ अन्य स्थानों पर सेंटरों के गिरोह को भेजा था। सॉल्वर गिरोह के सदस्यों से सीबीआई की पूछताछ में यह बात खुलासा हुआ है। सीबीआई पिछले 27 दिनों से नीट पेपर लीक मामले की जांच कर रही है।
सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों की बढ़ी पोशाक राशि मिलेंगे दो हजार रुपये। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं कक्षा तक पढ़ने वाले छात्र छात्राओं की पोशाक राशि राज्य सरकार ने बढ़ा दी है। इसके लिए अब छह हजार रुपये की जगह दो हजार रुपये दिए जाएंगे। शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम ने विभागीय प्रस्ताव पर अपनी मंजूरी दे दी है। बता दें, वर्तमान सत्र 2024-25 में नौवीं से बारहवीं कक्षा तक में नामांकित छात्र छात्राओं को दो सेट पोशाक, एक स्वेटर और एक सेट जूता मोजा के लिए दो हजार रुपये दिए जाएंगे। वहीं इससे कपड़ा खरीदकर पोशाक सिलाया जा सकेगा। राशि बढ़ोतरी का प्रस्ताव अब कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद छात्र छात्राओं को राशि का भुगतान किया जाएगा। पोशाक की पूरी राशि राज्य सरकार खुद वहन करेगी। वर्तमान में नौवीं से करीब एक पॉइंट तीन जीरो लाख और दसवीं में एक पॉइंट दो चार लाख और ग्यारहवीं में बावन हजार और बारहवीं में अड़तालीस हजार छात्र छात्राएं नामांकित हैं। Jharkhand कैबिनेट में गैस सब्सिडी पर लग सकती है मुहर। राज्य सरकार ने पिछले दिनों राज्य के राशन कार्ड धारक लाभुकों को रसोई गैस सिलेंडर पर सब्सिडी देने की घोषणा की थी। खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग अंतर्गत शुरू होने वाली प्रस्तावित योजना पर मंत्रिपरिषद में स्वीकृति मिलने के आसार हैं। मंत्रिपरिषद की बैठक बुधवार 24 जुलाई को हो सकती है। पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने बीते 26 जून को विभागीय योजनाओं की समीक्षा में अधिकारियों को प्रस्ताव योजना के लिए लाभुकों के चयन का मानक तैयार करने का निर्देश दिया था। उसके बाद इस पर काम भी शुरू हुआ। पूर्व सीएम ने तब कहा था कि योजना लाने का मकसद गरीब और वंचित परिवारों को किफायती दर पर गैस सिलेंडर देना है, ताकि वे इसका नियमित इस्तेमाल कर सके। श्रावणी मेले में किसी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में शनिवार को देवघर बासुकीनाथ में राजकीय श्रावणी मेले की तैयारियों की विस्तृत समीक्षा की गई। देवघर परिसदन में आयोजित समीक्षा बैठक के दौरान सीएम ने श्रावणी मेले की तैयारियों की बिंदुवार समीक्षा की। साथ ही वरीय अधिकारियों और पुलिस पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि श्रद्धालुओं की सुविधा, सुरक्षा, स्वच्छता और विनम्रता मेले की मूल संवेदना रहनी चाहिए, ताकि देश दुनिया से जो भी श्रद्धालु बाबा नगरी आए अच्छा संदेश लेकर जाए। उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि मेले के दौरान लापरवाही बरतने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। सीएम ने कहा है कि सबसे महत्वपूर्ण है कि मेला क्षेत्र में श्रद्धालुओं की हर संभव सुविधा मुहैया कराई जाए, जिससे सभी श्रद्धालु सुरक्षित व सुलभ जलार्पण कर सके। मुख्यमंत्री ने आला अधिकारियों से कहा है कि मेले में सेवा भावना से सबों को कार्य पर लगाए। मुख्यमंत्री ने बैठक में जोर दिया है कि पुलिस प्रशासन के अधिकारी कर्मी सहित जो भी कर्तव्य पर रहें, सभी कबाड़ियों के साथ अपना व्यवहार विनम्र रखें। होमगार्ड को पुलिसकर्मियों के समान वेतन का रास्ता साफ। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस जे के महेश्वरी और जस्टिस के वी विश्वनाथन की बेंच ने होमगार्ड जवानों को समान काम के बदले समान वेतन देने के Jharkhand हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सरकार की अर्जी शनिवार को खारिज कर दी।
साथ ही हाई कोर्ट के आदेश में हस्तक्षेप से इनकार कर दिया है। इससे होमगार्ड जवानों को पुलिसकर्मियों के समान वेतन का रास्ता साफ हो गया है। बता दें कि होमगार्ड जवान अजय प्रसाद एवं अन्य ने पुलिसकर्मियों के समान वेतन और अन्य लाभ के लिए Jharkhand हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। प्रार्थियों का कहना था कि होमगार्ड का पोस्ट सिविल पोस्ट है, क्योंकि वह पुलिसकर्मियों की तरह ड्यूटी करते हैं, इसलिए नियमित पुलिसकर्मियों की तरह उन्हें भी लाभ दिया जाए। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा, आदिवासी बचाने की करेंगे पहल। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने Jharkhand सरकार पर बांग्लादेशी घुसपैठियों के तुष्टिकरण का आरोप लगाया है और कहा है कि आदिवासी सीएम के नेतृत्व में लैंड जिहाद से जमीन और जनसंख्या का संतुलन बिगड़ रहा है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में भाजपा की सरकार बनी तो आदिवासी जमीन बचाने के लिए श्वेत पत्र लाया जाएगा। इसके जरिए उनकी जमीन, जनसंख्या और आरक्षण तीनों को सुरक्षित किया जाएगा। वे शनिवार को रांची में भाजपा की विस्तृत कार्य समिति की बैठक को संबोधित कर रहे थे। शाह ने कहा है कि देश भर में आदिवासी आबादी लगातार घट रही है। उन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव में बूथ कार्यकर्ताओं के जरिए भाजपा ने Jharkhand में नौ सीटें जीती है, वहीं बावन विधानसभा क्षेत्र में बढ़त दिलाई। यह बताता है कि राज्य में किसकी सरकार बनेगी। उन्होंने कहा है कि Hemant Soren लिख कर ले ले, Jharkhand में अगली सरकार भाजपा की ही बनेगी। Jharkhand में 21 वर्ष से लेकर 50 वर्ष की महिलाओं को 1000 आंगनबाड़ी से मिलेगा फॉर्म। मुख्यमंत्री बहन बेटी माई कोई स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के क्रियान्वयन को लेकर Jharkhand के महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के सचिव मनोज कुमार की अध्यक्षता में शनिवार को प्रमंडलीय बैठक की गई। विभागीय सचिव मनोज कुमार ने 21 से लेकर 50 वर्ष की महिलाओं को प्रति माह एक हजार रुपये देने के लिए प्रस्तावित मुख्यमंत्री बहन बेटी माई कोई स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के लाभुकों के आवेदन प्राप्ति की प्रक्रिया बताई है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार का इस योजना के तहत लगभग 50 लाख महिलाओं को जोड़ने का लक्ष्य है। जमशेदपुर में आयोजित बैठक में जानकारी दी गई कि लाभुकों को आवेदन के साथ मतदाता पहचान पत्र, Aadhaar card, ration card, Aadhaar link युक्त बैंक खाता, पासपोर्ट साइज फोटो तथा पात्रता संबंधित घोषणा पत्र जमा करना होगा। समाहरणालय सभागार में आयोजित इस बैठक में डीडीसी मनीष कुमार, जिला समाज कल्याण पदाधिकारी उपस्थित थे। बता दें, विभागीय सचिव ने बताया है कि इस योजना का आवेदन पत्र आंगनबाड़ी के माध्यम से निःशुल्क दिया जाएगा। आंगनबाड़ी सहायिका सेविका अपने अपने क्षेत्र में घर घर जाकर महिलाओं को चिन्हित कर आवेदन उपलब्ध कराएँगी। दुमका गोलीकांड में पुलिस ने बयालीस को भेजा जेल। Jharkhand के दुमका जिले के रामगढ़ प्रखंड के भदवारी नोनीहाट में जमीन पर जबरन कब्जे के प्रयास में हुए गोलीकांड के मामले में पुलिस ने हंसडीहा थाना में प्राथमिकी दर्ज कर ली है। बहादुर बथान भदवारी नोनिहाल निवासी कामेश्वर भंडारी पिता दुखी भंडारी के लिखित बयान पर दर्ज प्राथमिकी में छियालीस व्यक्तियों को नामजद किया गया है, जबकि पचपन अज्ञात व्यक्ति आरोपित बनाए गए। वहीं छियालीस नामजद आरोपियों में पुलिस ने बयालीस आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।
श्रावणी मेला में चौदह हजार से अधिक अफसर और जवान रहेंगे तैनात। 22 जुलाई से शुरू हो रहे श्रावणी मेला 2024 के अवसर पर देवघर और दुमका जिले में सुरक्षा और विधि व्यवस्था में पुलिस अफसर सहित चौदह हजार पुलिसकर्मियों की तैनाती होगी। इससे संबंधित आदेश पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी कर दिया गया है। श्रावणी मेला शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो, इसके लिए विशेष तौर पर एंटी टेररिस्ट स्क्वाड के साथ साथ Jharkhand जगुआर के चार एसॉल्ट ग्रुपों की तैनाती की गई। वहीं 20 जुलाई से दुमका, देवघर और रेल धनबाद में पुलिसकर्मियों की तैनाती कर दी गई है। ड्रॉप आउट बच्चों के लिए 31 जुलाई तक चलेगा back to school campaign. School नहीं जाने वाले या स्कूल छोड़ देने वाले बच्चों को पुनः स्कूल लाने के लिए पूर्वी सिंहभूम जिले में बैक टू स्कूल कैंपेन चलाया जा रहा है। 31 जुलाई तक चलने वाले सघन अभियान के दौरान उपरोक्त श्रेणी के बच्चों को हर हाल में स्कूल लाकर उनका दाखिला कराना है। इसके लिए शनिवार को सिदगोड़ा टाउन हॉल में सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसमें प्रशासनिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों के अलावा पंचायत प्रतिनिधि भी शामिल हुए। ढुल्लू महतो के अपशब्द पर Jharkhand पुलिस एसोसिएशन का विरोध। सांसद ढुल्लू महतो के द्वारा बोकारो एसपी के खिलाफ किए अपशब्द का प्रयोग को लेकर Jharkhand पुलिस एसोसिएशन ने विरोध जताया है। एसोसिएशन ने कहा है कि ढुल्लू महतो धनबाद लोकसभा क्षेत्र द्वारा पुलिस अधीक्षक बोकारो को अपशब्दों का प्रयोग किया गया, जो कानून और नैतिकता के दृष्टिकोण कहीं से न्यायोचित नहीं है। इस संबंध में बोकारो शाखा द्वारा कार्य समिति की बैठक की गई। ढुल्लू महतो द्वारा एसपी बोकारो को अपने बयान में दिए गए असंसदीय एवं अमर्यादित भाषा का पुरजोर विरोध किया गया है। इस तरह का बयान कानूनी रूप से भी उचित नहीं है। एसपी जैसे वरीय पदाधिकारी पर असंसदीय एवं अपशब्द भाषा का प्रयोग करने से Jharkhand पुलिस के पदाधिकारियों कर्मियों पर काफी प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। Jharkhand में आषाढ़ में इक्यावन प्रतिशत कम बारिश, सावन में आस। Jharkhand में आषाढ़ माह में कम हुई बारिश से आम लोगों के साथ किसान परेशान है। एक ओर किसान को सूखे का डर सता रहा है, वहीं दूसरी ओर आम जनता को बारिश नहीं होने से सूखे हुए जलाशय और बोरिंग के फेल रहने से रोजमर्रा के काम करने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बता दें, किसान टकटकी निगाहों से आसमान की ओर देख रहे हैं, कब बारिश हो और कब खेती की जाए। Jharkhand में आषाढ़ में इक्यावन प्रतिशत कम बारिश हुई है। इस दौरान सबसे ज़्यादा बारिश गोड्डा में हुई, वहीं सबसे कम बारिश लोहरदगा में मात्र तीस प्रतिशत हुई है। राजधानी रांची में 20 जुलाई तक चौवन प्रतिशत कम बारिश हुई। अब सभी को आस सावन से है, इसमें अगर जमकर बारिश नहीं हुई तो स्थिति खराब होने की संभावना है। बता दें, Jharkhand में लगभग सभी जिलों में बादल छाए रहे हैं, कुछ जिलों में हल्की बारिश भी हुई है। मौसम विभाग के अनुसार इक्कीस जुलाई से Jharkhand के सभी जिलों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना है।
Jharkhand में आयुष्मान भारत का दायरा बढ़ाए केंद्र बन्ना गुप्ता। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा एवं स्वास्थ्य राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल के साथ शनिवार को Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने वर्चुअल बैठक की है। इस दौरान बन्ना गुप्ता ने Jharkhand में परिवार नियोजन कार्यक्रम प्रभावी तरीके से लागू करने के लिए भारत सरकार से अपेक्षित सहयोग की मांग की। साथ ही उन्होंने Jharkhand के बासठ लाख परिवार को आयुष्मान भारत योजना का लाभ देने के लिए कहा। उन्होंने परिवार नियोजन कार्यक्रम के लिए जिला कोऑर्डिनेटर का पद स्वीकृत करने सहित सहायक दीदी का मानदेय दो हज़ार से बढ़ाकर छह हज़ार करने, स्वास्थ्य कार्यकर्ता का लाभ यहाँ के लोगों को नब्बे अनुपात दस के अनुपात में देने की मांग की है। साथ ही सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में परिवार नियोजन कार्यक्रम के प्रचार प्रसार के लिए निःशुल्क रूप से भारतीय डाक विभाग के सहयोग की अपेक्षा की है। पुलिस कर्मियों पर लाठीचार्ज के खिलाफ जेबीकेएसएस ने सीएम का पुतला फूका। राजधानी रांची में सहायक पुलिस कर्मियों पर लाठीचार्ज के खिलाफ जेबीकेएसएस ने शनिवार की शाम को तोपचांची में मुख्यमंत्री Hemant Soren का पुतला दहन किया। इससे पहले कार्यकर्ताओं ने तोपचांची हटिया मैदान में सुभाष चौक तक मशाल जुलूस निकाला और राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। बता दें, जेबीकेएसएस नेता संतोष सिंह ने कहा है कि बीते शुक्रवार को छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो और सहायक पुलिसकर्मियों के ऊपर लाठीचार्ज किया गया था, जिसमें देवेंद्र नाथ महतो समेत कई जेबीकेएसएस नेता, कार्यकर्ता व सहायक पुलिसकर्मी गंभीर रूप से जख्मी हो गए थे। उन्होंने कहा है कि Hemant Soren की सरकार लोकतंत्र को भूल चुकी है। पुतला दहन में जगदीश महतो भी शामिल थे। मैट्रिक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा की डेट जारी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा Jharkhand मैट्रिक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 28 जुलाई को रांची जिला के विभिन्न केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। आयोग इस परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए प्रवेश परीक्षा डाक से नहीं भेजेगा। बता दें, अभ्यर्थी इसे आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। आयोग ने इसका लिंक जारी कर दिया है। इधर आयोग ने Jharkhand डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के तहत पूर्व में की गई अनुशंसा के बाद शेष पदों हेतु प्रमाण पत्रों की जाँच के लिए अभ्यर्थियों को अल्प सूचित किया है। घुसपैठ को लेकर जेएमएम ने ईडी से कर दी बड़ी मांग। घुसपैठ को लेकर तेज हुई राज्य की राजनीति के बीच सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने ईडी से कहा है कि वह भाजपा के नेताओं से मिलने वाले दागियों और घुसपैठियों की सूची जारी करे। महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने आरोप लगाया है कि जो भाजपा के साथ हैं उनके खिलाफ सबूत रहने के बावजूद कोई कार्रवाई होती नहीं है। भाजपा की खिलाफत करने वालों के खिलाफ ईडी चुन चुनकर कार्रवाई करती है। लोकसभा चुनाव से पहले सारे देश ने ये अनुभव किया है। तंज कसते हुए उन्होंने कहा है कि ईडी के सभी अफसरों के अतिरिक्त एक और स्पेशल डायरेक्टर बाबूलाल मरांडी हैं। वे Jharkhand में तय करते हैं कि किसके खिलाफ ईडी की कार्रवाई होगी। लोकसभा चुनाव के दौरान उन्होंने जमीन घोटाला में बेल पर चल रहे कारोबारी विष्णु अग्रवाल को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन से मिलवाया। वहीं जमीन माफिया कमलेश को भी वित्त मंत्री से इन्हें भेंट कराई है।
रांची में अमित शाह की सुरक्षा में चूक। रांची में शनिवार को भाजपा के कार्यकर्ता में जाने के दौरान केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की सुरक्षा में बड़ी चूक सामने आई है। भाजपा प्रदेश कार्य समिति की बैठक में शामिल होने पहुँचे अमित शाह के काफिले का कुछ लोगों ने पीछा किया है। इस मामले में एक शख्स को गिरफ्तार भी किया गया। पुलिस ने बताया है कि ये सभी नशे में थे। अब इस मामले पर रांची डीएसपी हटिया प्रमोद कुमार मिश्रा का बयान सामने आया है कि उन्होंने कहा है कि आरोपी गृह मंत्री अमित शाह काफिले में नहीं घुस पाए थे। हालाँकि वह तेज गति से गाड़ी चल रहा था और उनके काफिले का पीछा कर रहा था, इस वजह से उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं पुलिस ने उन युवकों को तुरंत गिरफ्तार कर लिया है। पत्रकारों से बातचीत के दौरान डीएसपी ने गिरफ्तार किए गए युवकों से पूरे मामले को लेकर बताने को कहा। इस दौरान दोनों युवकों ने नशे में होने की बात कबूल कर ली है। घायल सहायक पुलिसकर्मियों से मिले हेमंत। मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने पहुँचे सहायक पुलिसकर्मियों पर लाठीचार्ज के बाद घायलों से मिलने के लिए शनिवार को असम के मुख्यमंत्री व Jharkhand चुनाव के सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा रिम्स पहुँचे हैं। रिम्स के सर्जरी वार्ड में भर्ती जवानों से उनका हाल चाल जाना। वहीं सर्जरी विभाग के डॉक्टर पंकज बोदरा को बेहतर इलाज के लिए कहा। मीडिया से बातचीत के दौरान हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि घटना बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण है। सहायक पुलिसकर्मियों पर लाठीचार्ज करना निंदनीय है। उन्होंने कहा है कि इस घटना को टाला जा सकता था, बातचीत कर इस मसले का हल निकाला जा सकता था। सहायक पुलिसकर्मियों ने बताया है कि वेतन नियमित नहीं मिलता है, हर साल का एक्सटेंशन होता है, मेडिक्लेम नहीं मिलता है। धन्यवाद।